Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं evaluation के बारे में। मूल्यांकन क्या होता है, क्या अर्थ है मूल्यांकन का, क्या उसका उद्देश्य है, महत्व क्या है और उसका क्या process होता है। सो गाइस, सभी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई सजेशन है कमेंट में आप मुझे दे सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे unacademy के learning app पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ भी कोर्सेज बनाती हूँ, तो आपको उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं मूल्यांकन की। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मूल्यांकन के अर्थ से चलते हैं कि ये मतलब क्या होता है मूल्यांकन का। तो देखो, मूल्यांकन का अर्थ है मूल्य का अंकन करना, ठीक है, यानी कि किसी के मूल्य का अंकल अंकन करना। यह मूल्य निर्धारण की प्रक्रिया है जो मापन की अपेक्षा अधिक व्यापक है, यानी कि जो हम measurement करते हैं, जो हम माप करते हैं, उससे ज़्यादा व्यापक होता है हमारा मूल्यांकन। मूल्यांकन गुणों या विशेषताओं की वांछनीयता स्पष्ट करता है। किसकी मतलब क्या स्पष्ट करता है मूल्यांकन? किसी के गुणों की, उसकी विशेषताओं की वांछनीयता की वो कितना ज़्यादा कोई व्यक्ति जो है वो कितना ज़्यादा उसका प्रोग्रेस हुआ है, उसकी क्या विशेषताएं हैं, यानी कि बेसिकली उनके मूल्यों का अंकन करता है, ठीक है। अब कैसे करता है आगे देखते हैं। किसी व्यक्ति में उपस्थित गुणों की मात्रा का विश्लेषणात्मक और गुणात्मक विवरण मूल्यांकन प्रस्तुत करता है। मतलब कि किसी भी व्यक्ति की गुणों का मात, गुणों की मात्रा का विश्लेषण करता है, ठीक है। यानी कि एक स्टूडेंट है, उसने क्या प्रोग्रेस की, उसका क्या मार्क्स आया, उस कितने उद्देश्य कहाँ तक सफल हुए हैं, सभी चीज़ों का एक जो विवरण है वो मूल्यांकन देता है। यह बताता है कि किसी निश्चित उद्देश्य में वह कितना उपयुक्त है, ठीक है। अब आगे और चलते हैं, एक डेफिनेशन और देखते हैं मूल्यांकन की। अब देखो NCERT के अनुसार मूल्यांकन क्या होता है, ठीक है, तो देख लेते हैं। देखो, मूल्यांकन से अभिप्राय है कि छात्र ने किस सीमा तक ज्ञान प्राप्त किया है, ठीक है, ये है मूल्यांकन। कहता है कि भाई कहाँ तक ज्ञान प्राप्त किया है बच्चे ने। मूल्यांकन एक ऐसी सतत और व्यवस्थित प्रक्रिया है। मूल्यांकन कैसी प्रक्रिया है? सतत है, यानी कि कॉन्टिन्यूअस है, लगातार चलती है और व्यवस्थित है, एक तरह से ऑर्गेनाइज्ड होती है। जो भी कुछ होता है वो एक प्लान्ड वे में होता है, ठीक है। तो क्या निर्धारित करती है मूल्यांकन, क्या देखती है? देखो, पहला है कि शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति किस सीमा तक हो रही है। मूल्यांकन ये बताता है कि जो हमने शैक्षिक उद्देश्य जो है हमने डिसाइड किए थे, निर्धारित किए थे, उसके उद्देश्यों की प्राप्ति हुई भी है या नहीं हुई है। दूसरा होता है कि कक्षा में दिए गए अधिगम अनुभव कितने प्रभावशाली रहे, यानी कि पूरे टीचिंग learning process में जो भी टीचर ने बच्चों को पढ़ाया वो कितना प्रभावकारी रहा, क्या वो इफेक्टिव था, क्या वो इफेक्टिव नहीं था, ये मूल्यांकन डिसाइड करता है। फिर शिक्षा के लक्ष्य कितने अच्छे ढंग से पूर्ण हो रहे हैं, ये इन सभी चीज़ों का जो जो देखता है, कौन देखता है, ये मूल्यांकन देखता है, ठीक है। इस प्रकार मूल्यांकन बच्चे के संपूर्ण व्यक्तित्व और अधि व्यक्तित्व व अधिगम प्रक्रिया का होता है, ठीक है। अधिगम यानी कि अगर हम इसको एक तरह से और कहें तो पूरे टीचिंग लर्निंग process में अधिगम उद्देश्यों की प्राप्ति कितनी हुई, बच्चे ने कितना सीखा, उसका क्या प्रोग्रेस रहा, ये सभी चीज़ें उसके संपूर्ण ओवरऑल डेवलपमेंट का एक जो ब्यौरा होता है, जो एक पूरा एक डिस्क्रिप्शन होता है, वो हमारा मूल्यांकन देता है। मूल्य का अंकन करना, मूल्य का अंकन मतलब कि भाई एक बच्चा उसके ए ग्रेड है, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है, ग्रेड में कर दिया, अंकों के माध्यम से कर दिया, या फिर वो कितना ज़्यादा डिसिप्लिन में रहा, उसके वैल्यूज़ कितने हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ें जो हैं, कितने कहाँ तक उसका डेवलपमेंट हुआ, वो सभी चीज़ें मूल्यांकन के अंदर आती हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब हम जानेंगे कि मूल्यांकन के क्या उद्देश्य होते हैं। तो देख लेते हैं क्या उद्देश्य है। पहला है कि छात्रों की वृद्धि और विकास में सहायता करना, बिल्कुल। दूसरा, छात्रों द्वारा अर्जित ज्ञान को जांचना, यानी कि कितना उन, उन्होंने पूरे साल जो सीखा वो कितना उन्होंने सीखा, ठीक है। जैसे आप रिपोर्ट कार्ड में मार्क्स दे देते हो तो वो क्या दिखाता है, आप उनको क्या कहते हो, परीक्षा के माध्यम से उनका आप, आप जो है फाइनली टेस्ट लेते हो तो वो क्या क्या जांच करता है मूल्यांकन कि भाई कितना उसको आया, ज्ञान ज्ञान की जांच होती है मूल्यांकन से। तीसरा, छात्रों की वृद्धि और विकास में अवरोधों को जानता जानना मूल्यांकन का उद्देश्य होता है, ठीक है। मूल्यांकन इसलिए किया जाता है कि बच्चे में क्या कितनी डिफिकल्टी आई, उसको क्या प्रोग्रेस की ज़रूरत है या नहीं है, वो सभी चीज़ें। उसके बाद फोर है कि छात्रों की शैक्षिक प्रगति में बाधक तत्वों की जानकारी लेना, यानी कि अगर कोई बच्चा है उसके मार्क्स मान लीजिए कम आए हैं या उसको जो है किसी सब्जेक्ट में कोई कोई परेशानी हुई है, उसके कम नंबर आ गए, तो वहाँ पे क्या है कि बाधक तत्वों की जानकारी तभी तो हमें पता चलेगा। जब हम मूल्यांकन किसी चीज़ का करते हैं तभी तो हमें पता चलता है ना कि कहाँ कमी रह गई है। तो क्या है कि ये शैक्षिक प्रगति में बाधक तत्वों की जानकारी देता है। फिर आता है कि छात्रों की व्यक्तिगत भिन्नता को जानता है मूल्यांकन, कि कौन सा बच्चा कैसा है, किसको किस तरह की सपोर्ट की, किसको किस तरह के नीड की ज़रूरत है, क्योंकि हर बच्चा अलग होता है, हर हर किसी को आप अलग तरीके से सिखाते हैं, ठीक है। तो मूल्यांकन ये डिसाइड करता है। फिर है शिक्षण और प्रभावशीलता को को ज्ञात करता है मूल्यांकन। जब एक मूल्यांकन हो जाता है पूरे टीचिंग लर्निंग process का, पूरे एक सेशन का मूल्यांकन जब हम करते हैं तो इससे क्या पता चलता है कि टीचर ने कितना पढ़ाया, उसका शिक्षण कैसा रहा, उसने कितने इफेक्टिवली पढ़ाया, उसकी प्रभावशीलता को भी हम ज्ञात करते हैं मूल्यांकन से, ठीक है। फिर आता है कि छात्रों के अधिगम हेतु प्रेरित करना। जब एक मान लीजिए एक मूल्यांकन हुआ, बच्चे के मार्क्स जो आए, तो उससे क्या होगा, अगर अच्छे नंबर आए तो वो क्या होगा, प्रेरित होगा, वो आगे और अच्छा करने की कोशिश करेगा। तो मूल्यांकन क्या करता है, प्रेरित भी करता है। फिर पाठ्यक्रम में सुधार हेतु आधार तैयार करना, ठीक है। मान लीजिए कि आ, आ, आप ये देखेंगे कि पूरे पूरे जो मूल्यांकन हुआ वहाँ पे ज़्यादा से मान लीजिए फिफ्टी परसेंट बच्चे से ज़्यादा बच्चे ऐसे थे जो मतलब कि रिटर्न रिटर्न नहीं कर पाते या लिख नहीं पाते ढंग से। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे देखोगे मूल्यांकन के अकॉर्डिंग कि ओवरऑल क्या कमी रह गई है, किस, फिर उसके बाद आप क्या करोगे, पाठ्यक्रम में सुधार करोगे, आप सिलेबस में बदलाव लाओगे, टीचिंग मेथड में आप चेंजेस लाओगे। तो मूल्यांकन से ही होता है जब हम देखते हैं कि हमें अपने पाठ्यक्रम में क्या-क्या चीज़ें ऐड करनी है, क्या चीज़ें नहीं करनी है, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद है नाइन है कि शिक्षण विधि विधियों तथा सहायक सामग्री की उपयोगिता को जांचना, यानी कि शिक्षण विधियों और सहायक सामग्री जो आपने पूरे पूरे साल शिक्षण सामग्री से पढ़ाया, जिस विधि से आपने पढ़ाया, उसकी जांच होती है मूल्यांकन से कि भाई अगर बच्चे के मार्क्स ऐसे आए हैं तो आप ये देखेंगे कि शायद लेक्चर मेथड से ज़्यादा पढ़ाया जा रहा था, मेमोराइजेशन पे, रटने पे ज़्यादा बल दिया जा रहा था, तो बच्चों का रिजल्ट हो सकता है ख़राब हो थोड़ा। तो आप क्या करोगे, आप एनालाइज करोगे। मैं जस्ट एग्जाम्पल दे रही हूँ कि आप क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे कि हमें जो है अच्छी और और सहायक सामग्री टीएलएम जो होता है वो अच्छा करना है, हमें methods को और अच्छा करना है, तो ये मूल्यांकन ही हमें बताता है, ठीक है। उसके बाद है छात्रों की योग्यता आधारित वर्गीकरण करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। मूल्यांकन क्या करता है, छात्रों की योग्यता आधारित वर्गीकरण करता है कि किस बच्चे में कितनी योग्यता है। एक बच्चा है वो ए ग्रेड लाया, बी ग्रेड लाया, वो ए प्लस लाया, बी प्लस लाया, तो आप क्या कर रहे हैं, उसकी योग्यता को बता रहे हैं ना, कोई फर्स्ट आया, कौन सेकंड आया, कौन थर्ड आया, तो ये क्या है, योग्यता उसकी बता रहे हैं कि डिसिप्लिन में कैसा है, मार्क्स उसके कैसे हैं, तो मूल्यांकन यही होता है। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। अब गाइज हम देख लेते हैं मूल्यांकन का महत्व क्या होता है, ठीक है। पहला है मूल्यांकन का महत्व कि शिक्षा की योजना की सार्थकता अथवा शिक्षक की शिक्षण प्रभाविता का पता लगाने के लिए। मूल्यांकन क्यों जरूरी है कि भाई आप, आपने जो योजना बनाई है, अब आप पढ़ाते हैं तो आप कोई प्लानिंग करते हैं ना पढ़ाने से पहले, तो आपकी प्लानिंग कहाँ तक सफल हुई, आपकी टीचिंग स्ट्रेटजी, आपकी टीचिंग methods, आपका जो स्टाइल रहा वो कैसा रहा। तो मूल्यांकन इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि आप अगर आप किसी चीज़ का मूल्यांकन ही नहीं करोगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि आगे कैसे करना है, क्या करना है। हम भी क्या करते हैं, अपने एग्जाम का एनालिसिस करते हैं, खुद ही देखते हैं। तो मूल्यांकन भी यही है कि योजना को, सार्थकता को बताता है कि आपकी जो प्लानिंग है वो कितनी सफल हुई। फिर है मूल्यांकन के अभाव में हर किसी भी प्रकार का निर्देशन संभव ही नहीं होगा। अगर आप मूल्यांकन नहीं करेंगे बच्चे का तो कैसे संभव होगा निर्देशन देने में? आपको कैसे पता चलेगा कि बच्चे की क्या उसकी स्ट्रेंथ है, क्या उसकी वीकनेस है? आपको कैसे पता चलेगा कि बच्चा आगे जाके क्या करेगा? तो ये क्या है कि आप उसके अभाव में निर्देशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आप गाइडेंस नहीं दे पाएंगे किसी भी बच्चे को। आप किस बेसिस पे गाइडेंस दोगे भाई? हमारा जो रिजल्ट होता है हमें बताता है ना हमारे बारे में, हम कितने अच्छे रहे पढ़ाई में, क्या है, तो वो क्या है, गाइडेंस का काम कर रहा है। फिर नेक्स्ट है कि मूल्यांकन के अभाव में शिक्षा और शिक्षण की समस्याओं का समाधान ही संभव नहीं है। बिल्कुल, देखिए अगर आप मूल्यांकन नहीं करेंगे, मान लीजिए मैं हूँ, आप हैं, हम लोग पढ़ाई करते हैं, हम लोग कोई हम एग्ज़ाम देते हैं, तो हम लोग अपना खुद का भी तो evaluation करते हैं ना। अगर हम खुद का evaluation ही नहीं करेंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा हमारी प्रॉब्लम कहाँ है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या होता है, मूल्यांकन क्या है कि शिक्षा में, शिक्षण प्रक्रिया में अगर समझ, जो मूल्यांकन ही नहीं करेंगे तो समस्याएं पता नहीं चलेंगी, ठीक है। तो ये है। फिर है छात्रों की व्यक्तिगत समस्या का पता बहुत चलता है मूल्यांकन से। आप मूल्यांकन करोगे तभी तो पता चलेगा किस, किसकी क्या प्रॉब्लम है, किसकी क्या डिफ़िकल्टी आ रही है, कौन सा बच्चा किस तरह का है। तो क्या है कि व्यक्तिगत समस्या का आप पता लगाते हो, बच्चे की कमी कहाँ है, कहाँ पे उसको ज़रूरत है प्रोग्रेस की। भाई ओवरऑल जो उसका मूल्यांकन हुआ तो मूल्यांकन से यही तो पता चलता है कि उसकी योग्यता कितनी है। मान लीजिए सी ग्रेड लाया है वो, बी ग्रेड लाया है, ए लाया है, तो आपकी योग्यता आपको उसकी पता चलेगी कि वो कितना ज़्यादा सक्सेसफुल रहा, ठीक है। तो ये था। फिर लास्ट है कि किसी युक्ति, तकनीक, शिक्षण विधि की प्रभाविता का पता लगाने, लगाने जो है पता अगर लग, हमें लगाना है तो हम मूल्यांकन से ही उसको कर सकते हैं, ठीक है। आपकी कोई, आपकी technique क्या है, आपकी शिक्षण विधि क्या है, आपको, आप जब, जब तक आप चेक नहीं करेंगे, जब तक आप मूल, मूल्यांकन नहीं करेंगे किसी चीज़ का, तो आप कैसे पता लगाओगे कि आपकी विधियाँ कैसी जा रही हैं। आप, आप बस पढ़ाए जा रहे हो, पढ़ाए जा रहे हो, आप टेस्ट नहीं कर रहे, आप मूल्यांकन नहीं कर रहे, तो उससे क्या होगा, आप कुछ भी डिसाइड ही नहीं कर पाओगे, है ना। तो ये है मूल्यांकन का महत्व था, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके process पे चलते हैं। अब देखिएगा इस process देखिए क्या होता है, तीन चरण होते हैं मूल्यांकन में। मेन मेन जो है वो तीन स्टेप्स होते हैं, वो देख लेते हैं क्या होता है, मूल्यांकन कैसे स्टार्ट होता है, क्या चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहले आता है उद्देश्य, यानी कि मूल्यांकन स्टार्ट का कहाँ से होता है, उद्देश्यों से होगा। भाई अगर आप खुद ही सोचो, अगर आपका कोई एम ही नहीं है, ऑब्जेक्टिव ही नहीं है, तो आप किसी काम को कर ही नहीं सकते। ऐसी क्या है शिक्षण में लक्ष्य होते हैं, उद्देश्य होते हैं, बिना उद्देश्यों के आप कोई भी शिक्षण कर ही नहीं सकते हैं। तो लक्ष्य उद्देश्य पहले चीजें आती हैं जिसमें कुछ लक्ष्य हैं। दूसरा आता है पाठ्यक्रम और सीखने के अनुभव। अब आपने लक्ष्य डिसाइड कर लिया, पहले नंबर पे आपने लक्ष्य डिसाइड किया, उसके बाद क्या आएगा कि आपका पाठ्यक्रम उस जो आपने ऑब्जेक्टिव सेट किए हैं कि भाई आप, आपके ऑब्जेक्टिव क्या हैं शिक्षा के, आप उसके बाद क्या करोगे, उसी के बेसिस पे आप पाठ्यक्रम बनाओगे, उसी के बेसिस पे आप curriculum बनाओगे, सिलेबस बनाओगे, सब्जेक्ट को ऐड करोगे। और सीखने के अनुभव का मतलब है कि पूरे टीचिंग लर्निंग process जो है वो इसमें आएगा, ठीक है। यानी कि आपका शिक्षण शास्त्र क्या है। उसके बाद क्या आएगा, मूल्यांकन के उपकरण और तकनीक। अब आपने यहाँ पे पढ़ा दिया बच्चों को जो भी था, पाठ्यक्रम पूरा चला साल भर, अब यहाँ पे आप क्या करोगे, उपकरण आएंगे यहाँ पे, यहाँ पे आप टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो आगे और डिटेल में देखते हैं इसके बारे में। सो देखिए यहाँ पे क्या है, मूल्यांकन के सोपान जो प्रक्रिया होती है, अभी जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले आता है उद्देश्यों का निर्धारण। पहले नंबर पे आप पहले उद्देश्य देखेंगे तो दो तरह के उद्देश्य होते हैं, एक होता है सामान्य उद्देश्य, एक होता है विशिष्ट उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य मतलब एक जनरल है ना, कि मतलब एक तरह से हो सकता है कि जनरल में आ जाएगा आपका कि छात्रों की लेखन क्षमता को अच्छा करना, छात्रों के रीडिंग एबिलिटी को अच्छा करना, छात्रों की स्पीकिंग एबिलिटी को अच्छा करना, ये कैसे उद्देश्य है? ये सामान्य उद्देश्य है, जनरल है कि मतलब ये ज़रूरी है, हर सब्जेक्ट में आपको ज़रूरी है कि उसको रीडिंग आनी चाहिए, उसको उसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। तो ये क्या है? सामान्य उद्देश्य है। विशिष्ट उद्देश्य किसमें आ जाएगा? विशिष्ट का मतलब है कि पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, पर्टिकुलर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड। मान लीजिए आप मैथ्स पढ़ाने जा रहे हैं तो आप मान लीजिए मैथ में प्लस पढ़ाने जा रहे हैं तो आप क्या लिखेंगे विशिष्ट उद्देश्य में कि बच्चों को जोड़ और घटा के संप्रत्तियों से परिचित कराना, आप जोड़ घटा के कॉन्सेप्ट बताना, तो वो आपका विशिष्ट उद्देश्य हुआ जो आपके पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो जब आप पहले इन उद्देश्यों का निर्धारण करोगे, ठीक है, अब आपके ऑब्जेक्टिव सेट हो गए तो अब आप क्या करोगे? अधिगम क्रियाओं का आयोजन करोगे। अब आपने जो ऑब्जेक्टिव सोचा है उसको आप पूरा भी तो करोगे ना। तो पहले क्या आएगा? शिक्षण बिंदुओं का चयन करना और अधिगम क्रियाएं आयोजित करना कि आप क्या पढ़ाएंगे और आप कैसे पढ़ाएंगे, वो आपका सेकेंड स्टेप में आता है, ठीक है गाइस। तो सेकेंड process जो है वो यही है कि आप क्या पढ़ाने जा रहे हैं, आप कैसे करेंगे। अधिगम क्रियाएं नियोजित करने का मतलब है कौन सा मेथड से पढ़ाओगे, किस विधियों से पढ़ाओगे, टीएलएम क्या यूज़ करोगे, कैसे बच्चों की प्रोग्रेस को जानोगे। आप सभी चीज़ें जो भी आप करते हैं assessment फॉर learning के अंदर जो भी आएगा आपका वो इसमें आएगा, ड्यूरिंग टीचिंग learning process जो भी चीज़ें आप करेंगे। फिर आता है थर्ड आपका, आप लास्ट में क्या करेंगे? मूल्यांकन करेंगे। तो आप मूल्यांकन में क्या करेंगे? आप बहुत सारी tools techniques, मतलब टूल technique कोई भी हो सकती है, चेक लिस्ट, रेटिंग स्केल, आपका ओरल हो गया, आपका क्वेश्चन क्वेश्चन हो गया, पेन पेपर टेस्ट हो गया, आप आपका ग्रुप डिस्कशन हो गया, प्रोजेक्ट हो गया, बहुत सारे tools and techniques होते हैं। उनसे आप क्या जानोगे? उनसे आप ये जानोगे कि बच्चों के, छात्र के व्यवहार परिवर्तन को देखोगे, भाई कितना बिहेवियरल चेंज आया या नहीं आया। क्योंकि भाई बिहेवियरल चेंज को क्यों जानोगे? क्योंकि यही तो अधिगम होता है, है ना, यही तो अधिगम है। और बच्चा जो अधिगम कर रहा है तो उस अधिगम को कौन करेगा? शिक्षक। अधिगम कौन करेगा, करवाएगा? शिक्षक करवाएगा। शिक्षक कैसे कराएगा? शिक्षण से, टीचिंग से कराएगा ना। तो यही गाइज आपस में इंटर रिलेटेड चीज़ें हैं ये सारी। तो छात्रों के व्यवहार परिवर्तन को आप जानोगे कि कितना बिहेवियरल चेंज आया, आप जो अधिगम चाहते थे वो हुआ भी है या नहीं हुआ है। फिर प्राप्त साक्ष्य के आधार पर आप मूल्यांकन करोगे, भाई मार्क्स कितने आए और पृष्ठ पोषण के रूप में। फिर आप परिणाम देखेंगे कि कितने परिणाम सफल हुए। तो ये पूरा मूल्यांकन के अंदर आता है, आपके उद्देश्यों से लेकर के आपके फाइनली मूल्यांकन तक ओवरऑल जो है कि आपने जो ऑब्जेक्टिव यहाँ पे सोचे थे, क्या वो ऑब्जेक्टिव जो आपने ऑब्जेक्टिव यहाँ सोचे हैं, क्या वो ऑब्जेक्टिव यहाँ पूरे हुए हैं, आप ये देखेंगे। तो यही है मूल्यांकन, यानी मूल्य का अंकन किया बच्चे का, कितने मार्क्स आए, क्या ग्रेड आया, कितना उसने डिसिप्लिन सीखा, उसके वैल्यूज़ कितने हैं, सभी चीज़ें। जैसे आपको पता है ना सतत और व्यापक मूल्यांकन होता है, तो वो सभी चीज़ें इसके अंदर आएंगी गाइस। सो I hope आपको ये वीडियो में समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.